सर नमस्कार।
नमस्कार जी,
क्या नाम है जी आपका?
मेरा नाम स्वरूप सिंह है जी।
कहाँ से आए जी आप?
मैं सूरतगढ़ Ganganagar डिस्ट्रिक्ट के राजस्थान का रहने वाला हूँ जी।
संत रामपाल जी महाराज जी से नाम दीक्षा कब ली आपने?
सर मैंने जनवरी 2014 में ली थी जी।
जान सकते हैं क्यों?
वो जी बात ऐसी थी जी, मैं बहुत पहले dera सच्चा सौदा से जुड़ा हुआ था कई सालों से, दस पन, दस बारह सालों से। तो वहाँ पे जैसे उनकी भक्ति करते करते भी हमारे घर में बहुत ज़्यादा आपदाएँ आई, बहुत नुकसान हुए। जैसे मेरे मम्मी पापा की डेथ हो गई और उसके बाद मेरे शादी हो गई। शादी होने के बाद मेरी वाइफ के बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम रहती थी, जैसे Maleria वगैरह कोई प्रॉब्लम थी तो वो ठीक नहीं हो रही थी जी। फिर उस इसकी वजह से मैंने संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा, नाम दीक्षा ली।
लेकिन सर हर संत ये कहता है कि पाप कर्म तो भोगने ही पड़ते हैं, जो भी कर्म की जो मार है वो आती है, तो इससे क्या फ़र्क पड़ता है? आपके जीवन में दुख थे भी तो आप भक्ति तो कर ही रहे थे। एक ऐसे संत से नाम दीक्षा ले रखी थी आपने जिनके लाखों करोड़ों फॉलोअर्स थे, तो फिर संत रामपाल जी महाराज जी से जुड़े क्यों? ये नहीं समझ में आया।
सर वो बता रहा हूँ आपको कि ना संत रामपाल जी महाराज जी इस वजह से जुड़े कि संत रामपाल जी महाराज एक शास्त्र अनुकूलित भक्ति बता रहे हैं जी।
ये आपको कब पता चला?
जब मैंने उनकी एक पुस्तक GyanGanga पढ़ी जी, उसकी वजह से मैं उन पुस्तक पढ़ने से मेरे को पता लगा कि सही भक्ति कौन सी है और गलत कौन सी है।
चलिए आप बता दीजिए, क्योंकि हर एक व्यक्ति जो संत रामपाल जी महाराज जी से जुड़ा हुआ है वो यही कहता है कि हम शास्त्रों के अनुसार भक्ति करते हैं और पहले जो हम भक्ति कर रहे थे वो सही भक्ति नहीं थी और अब जो भक्ति कर रहे हैं वो सही भक्ति है। सही भक्ति कौन सी है और गलत भक्ति कौन सी है?
गलत भक्ति वो है जो शास्त्र अनुकूलित नहीं होती।
शास्त्रों के अनुकूल भक्ति कौन सी होती है और शास्त्रों के विरुद्ध भक्ति कौन सी होती है?
शास्त्र के अनुकूल भक्ति वो होती है जो अपने वेदों गीता में और चारों वेद पुराण में जो उसका प्रमाण मिले जी।
अपने वेदों में गीता जी में क्या-क्या प्रमाण दिए गए हैं और दूसरे जो संत हैं वो क्या गलत बता रहे हैं, वो कौन सी ऐसी बातें हैं जो वेदों और गीता में नहीं लिखी है और वो बातें वो बता रहे हैं?
वो संत जैसे हमने dera सच्चा सौदा ram rahim से नाम उपदेश ले रखा था जी पहले, तो उन्होंने जैसे परमात्मा को निराकार सिद्ध कर रखा है, ठीक है जी। और उसकी वजह से जब संत रामपाल जी महाराज का ज्ञान देखा, पढ़ा, सुना, उनकी GyanGanga पुस्तक पढ़ी, तो उससे हमें ये पता लगा कि सही भक्ति तो ये बता रहे हैं। जो एक उनके जो उन्होंने जो चीज़ें बताई हुई थी GyanGanga पुस्तक के अंदर, तो वो मैंने उनके वो ग्रंथों से मिलाई जी। जैसे अब मैं सिख धर्म से बिलोंग करता हूँ, तो मैंने वो अपने जैसे सिख धर्म के प्रवक्ता गुरु नानक देव जी हैं, तो उनके जो GyanGanga में जो चीज़ें बताई गई थी वो चीज़ें मैंने गुरु ग्रंथ साहिब से मिलाई, तो उससे मेरे को पता लगा कि ये शास्त्र अनुकूलित भक्ति है और यही करनी चाहिए जी अपने।
सर, जिन समस्याओं से आप पहले पीड़ित थे, क्या शास्त्रों के अनुसार भक्ति करने से आपको उन समस्याओं से राहत मिली? क्या अब आपकी ज़िंदगी में कष्ट है, अब आप सही भक्ति कर रहे हैं तो?
सर जी पहले भक्ति करते करते भी आपको मैंने बताया, जैसे मेरे दुख तकलीफ़ें बहुत आई, तो मैं जैसे मेरी वाइफ के Maleria की शिकायत रहती थी जी, वो कई सालों से जैसे एक हफ्ते में Maleria दोबारा से हो जाता था। तो हमने संत रामपाल जी महाराज जी से जैसे नाम दीक्षा ली, तो उसके बाद वो वो दिन और आज का दिन उनको दोबारा से कभी Maleria नहीं हुआ जी। और आर्थिक मेरी बात करूं, आर्थिक मतलब के जीवन की, तो आर्थिक लाभ मेरे को ये हुआ जी, जैसे मैं पहले अपनी काम करता था कोई भी, तो उसमें मेरे को जैसे सौ रुपये कमाए तो मेरा डेढ़ सौ लग जाता था जी, ठीक है जी। जिस दिन से मैंने संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा ली, उसके बाद मेरे को परमात्मा ने आर्थिक लाभ बहुत ज़्यादा दिए। अब मेरे पास एक गाड़ी है खुद की, ठीक है जी, दो शॉपें हैं, मैंने लाइट डेकोरेटर का अलग से काम कर लिया, ऑयल ग्रीस का भी शॉप अलग से है। ऐसे करके मेरे को परमात्मा ने बहुत सारे लाभ दिए जी।
लोग संत रामपाल जी महाराज जी से नाम दीक्षा क्यों लें?
वो इसलिए ले जी, जैसे अपने फर्स्ट तो अपने को गुरु बनाना ही पड़ेगा जी, ठीक है जी, और गुरु वही हो जो पूर्ण शासन कुल अपने को भक्ति बताए जी, ठीक है जी। और संत रामपाल जी महाराज एक विश्व में एक ऐसे गुरु हैं जो जो सही शासन कुल भक्ति दे रहे हैं, और उन भक्ति करने से अपने सांसारिक लाभ तो होगा ही जी, और प्लस आध्यात्मिक लाभ भी मिलेगा और यहाँ से मोक्ष भी होगा जी अपना।
कई लोग ऐसा सोचते हैं कि हम संत रामपाल जी महाराज जी से नाम दीक्षा तो ले लें, लेकिन वो जेल में है।
वो जी उनकी सोच में थोड़ा सा ऐसे है जी, जैसे ये बरवाला कहते जेल में क्यों हैं आपके गुरुजी, उसके बारे में बता दूं कि संत रामपाल जी महाराज एक मिशन के तहत जेल में है जी, ठीक है जी, क्योंकि उन्होंने संत रामपाल जी महाराज ने एक संसार को नशा मुक्त बीड़ा उठाया है जी, तो उसकी वजह से संत रामपाल जी महाराज को जो आध्यात्मिक सिस्टम उन्होंने बताया और नकली गुरुओं को नकली गुरुओं के सभी पोल खोल के रख दी, तो उस वजह से संत रामपाल जी महाराज को उन पर कई आरोप लगा के उनको जेल में लगा रख दिया जी।
भगत समाज को क्या संदेश देना चाहते हैं?
भक्त समाज को यही संदेश देना चाहते हैं कि आप संत रामपाल जी महाराज का ज्ञान सुनिए, समझिए और उनसे नाम दीक्षा लेके अपना जीवन का कल्याण करवाइए।
बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।